Hello everyone, I am Priyanka Gaur. Welcome back to my channel learning with pace. तो हम लोग English literature में द एज ऑफ पोप कर रहे थे और इस एज के हमने सारे के सारे मेजर राइटर्स कर लिए। अभी कुछ एक माइनर राइटर्स रहते हैं, कुछ Prose Writers रहते हैं, इनको भी कंप्लीट करना ज़रूरी है। फिर इसके बाद हमारी the age of Pope complete हो जाएगी और फिर Next Video में हम किसके बारे में बात करेंगे, डॉक्टर सैमुअल जॉनसन के बारे में बात करेंगे और इनके जितने भी कंटेम्प्रेरी हैं, इन इस इनके पीरियड के जितने भी मेजर माइनर राइटर्स हैं, उन सभी को हम कंप्लीट करेंगे। ठीक है, चलिए आज का टॉपिक शुरू करते हैं। बट उससे पहले मैं आपको इन्फॉर्म करना चाहती हूँ कि आप मेरे साथ Telegram group पर जुड़ना बिल्कुल मत भूलना। यहाँ पर टाइम टू टाइम आपको इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशंस मिलती रहती है, पीडीएफ मिल जाती है and you can follow me on Instagram as well. इन दोनों के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, फर्स्ट कमेंट सेक्शन में भी मिल जाएंगे एंड यूज़र नेम भी वहाँ पर लिखा हुआ है। चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक। फर्स्ट जो राइटर हैं वो हैं John Arbuthnot. इनको डॉक्टर Arbuthnot के नाम से भी जाना जाता है। ये अलेक्जेंडर पोप के काफ़ी क्लोज फ्रेंड थे। अलेक्जेंडर पोप ने डॉक्टर Arbuthnot को एक एपिस्टल लिखा था, एपिस्टल टू डॉक्टर Arbuthnot, जिसमें इन्होंने पोप ने किसको मॉक किया था, इन्होंने जोसेफ एडिसन को मॉक किया था बाय कॉलिंग हिम स्पोरस। ठीक है, इसी के साथ साथ एक और इंफॉर्मेशन है, ये स्क्रिबलरस क्लब के मेंबर थे। ठीक है, स्क्रिबलरस क्लब में कौन-कौन थे ये भी आपको पता होना चाहिए। हालांकि हमने इसको बहुत बार कर लिया है, लेकिन फिर जब भी ऐसा कुछ टॉपिक आता है तो मैं हमेशा इसको रिवाइज इसलिए करा देती हूँ ताकि आपको चीज़ें जल्दी जल्दी याद होती जाएं। स्क्रिबलरस क्लब के मेंबर कौन-कौन थे, एक तो खुद John Arbuthnot हो गए, दूसरे थे Pope and Swift, Jonathan Swift, Thomas Parnell and John Gay. और ये सारे के सारे स्क्रिबलरस क्लब के जो मेंबर्स थे ये सभी टोरी पार्टी को सपोर्ट करते थे। ठीक है, जैसे कि हमने किटकैट क्लब का देखा था, किटकैट क्लब के मेंबर्स विग पार्टीज को सपोर्ट करते थे, ऐसे ही स्क्रिबलरस क्लब के जितने भी मेंबर्स थे ये टोरी पार्टी को सपोर्ट करते थे। फाइन। और इनका मेन एम क्या था, जो भी इनके कंटेम्प्रेरी राइटर्स हैं, जो ग्रब ग्रब स्ट्रीट राइटर्स थे, जो कॉपी पेस्ट करके लिखा करते थे, उन सभी को ये लोग मॉक किया करते थे। ठीक है, फॉल्स लिटरेचर को ये मॉक किया करते थे। चलिए अब आगे पढ़ते हैं इनके बारे में। इनका ये लाइफ स्पैन है फ्रॉम 1667 टू 1735।
John Arbuthnot को डॉक्टर Arbuthnot इसलिए कहा जाता है क्योंकि इनका प्रोफेशन राइटर होने के साथ साथ ये फिजिशियन भी थे और ये क्वीन एन के फिजिशियन थे और काफ़ी चहीते भी थे ये क्वीन एन के। इन्होंने बहुत सारी पॉलिटिकल राइटिंग्स लिखी हैं, काफ़ी सारे पैम्फलेट्स लिखे हैं और पैम्फलेट्स में इन्होंने सेटायर किया है, मतलब सैट्रिकल पैम्फलेट्स इन्होंने ज़्यादातर लिखे हैं। अब यहाँ से क्वेश्चन कैसे आएंगे, जो भी मैं आज आपको माइनर राइटर्स बता रही हूँ, जो भी मैं आज आपको Prose Writers बता रही हूँ, ये सारे के सारे राइटर्स में से ना ज़्यादा डीप नहीं पूछेगा एग्जामिनर, आपसे सिर्फ इनके वर्क के नाम ही पूछेगा, ठीक है। तो अभी जो ये वर्क लिखे हुए हैं सिर्फ यही आपको याद करने हैं, इसके अंदर आपको ज़्यादा घुसना नहीं है, मतलब हर एक वर्क के अंदर। तो इनका जो पहला वर्क आपको याद रखना है वो है memoirs of Martinus Scriblerus, memoirs of Martinus Scriblerus, और ये वर्क इनका आया था 1709 में। नेक्स्ट है the history of John Bull, ये इन्होंने कब लिखा था? 1712 से 1713 के टाइम पीरियड में इन्होंने इसे कंप्लीट किया था। Next one is the art of lying, ये इनका सैट्रिकल पैम्फलेट है और आपको यही याद रखने हैं, बस इनके नाम, इन्होंने क्या-क्या वर्क लिखे हैं और वर्क में ज़्यादा आपको डीप जाना नहीं है। तो इनके तीन वर्क आपको याद रखने हैं, memoirs of Martinus Scriblerus, the history of John Bull, the art of political lying. Doctor Samuel Johnson ने John Arbuthnot के लिए ये स्टेटमेंट कही थी और इस स्टेटमेंट को आपने याद रखना है, द मोस्ट यूनिवर्सल जीनियस। तो एग्जामिनर आपसे ये पूछ सकता है कि ये स्टेटमेंट किसने किसको कही, किसको रेफर करके कही थी। डॉक्टर सैमुअल जॉनसन ने John Arbuthnot के लिए कहा था that he is the most universal genius. Next writer हैं लॉर्ड Bolingbroke. इनका लाइफ स्पैन है फ्रॉम 1685 टू 1751 और इनके भी जो ये तीन वर्क हैं ये आपको याद रखने हैं। First one is letter to sir William Windham, letter to sir William Windham, ये इन्होंने 1717 में लिखा था, बट इसको पब्लिश किया काफ़ी टाइम बाद 1753 में, और this work is published posthumously, मतलब इनकी डेथ के बाद इस वर्क को पब्लिश किया गया। नेक्स्ट है a letter to the spirit of patriotism, 1736 में इनका ये वर्क आया था। And next one is the idea of a patriot king, ये इन्होंने कब लिखा था? 1738 में। तो ये तीन वर्क आपको याद रखने हैं, letter to sir William Windham, a letter to the spirit of patriotism, the idea of a patriot king. ये सारे के सारे तीनों वर्क किसके हैं? लॉर्ड Bolingbroke के। Next one is George Berkeley. George Berkeley का पहला वर्क जो आपको याद रखना है the principles of human human knowledge, और इनका ये वर्क आया था 1710 में। नेक्स्ट वन इज, यहाँ पर ये पूरा टाइटल है three dialogues between Hylas and Philonous, three dialogues between Hylas and Philonous, और ये वर्क आया था इनका 1713 में। एक्चुअली इस वर्क में आपको क्या याद रखना है कि इस वर्क में हाइलस एंड फिलोनस दोनों के बीच में आर्ग्यूमेंट्स दिखाई हैं, ठीक है। और आर्ग्यूमेंट में लास्ट में कौन विन करता है? Philonous. Philonous won the argument. ये माइंड लवर होता है एंड हाइलस इसमें एज अ मैटर दिखाया है। और इस वर्क का मेन, अ, मतलब एक थीम क्या थी, वो था कि माइंड और, अ, माइंड का रिलेशन आउटसाइड वर्ल्ड के साथ दिखाया है। फाइन, तो इसमें आर्ग्यूमेंट के तौर पर इन, इस वर्क को लिखा गया। तो three dialogues between Hylas and Philonous, और इम्पोर्टेंट है ये। Next one is the minute philosopher, और इसका एक और सबटाइटल है Alciphron. Fine, the minute philosopher that was written by George Berkeley, और इसका सबटाइटल है एल्सीफेरोन। तो आपको ये तीनों ही वर्क याद रखने हैं। नेक्स्ट है Joseph Butler. इनका लाइफ स्पैन है फ्रॉम 1692 टू 1752, और ये भी माइनर राइटर रहे हैं। हालाँकि कई बच्चों को ऐसे लगता है कि माइनर राइटर से क्वेश्चन नहीं आते, बट क्या होता है ना कि हम इसी इल्यूजन में रह जाते हैं और क्वेश्चन माइनर राइटर से आ जाते हैं। तो माइनर राइटर्स को स्किप मत करा करिए, ठीक है। इनका जो फेमस वर्क आपको याद रखना है, जिसके लिए जाने जाते हैं, analogy of religion. Joseph Butler का एक वर्क है एनालॉजी ऑफ रिलीजन, जो आपको याद रखना है। Next one is George Lillo. इनका लाइफ स्पैन है फ्रॉम 1693 टू 1739, और इनके दो वर्क आपको याद रखने हैं। First one is London Merchant and next one is Fatal Curiosity. First one is London Merchant, next one is Fatal Curiosity. Next है अर्ल ऑफ शेफ्ट्सबरी। इनका लाइफ स्पैन रहा है फ्रॉम 1671 टू 1730, और ये एक पोजीशन थी, ठीक है, ये एक पोजीशन थी अर्ल ऑफ शेफ्ट्सबरी। इनका रियल नेम है एंथनी एशले कूपर। ये थर्ड अर्ल ऑफ शेफ्ट्सबरी थे, ठीक है, थर्ड अर्ल ऑफ शेफ्ट्सबरी थे। कौन? एंथनी एशले कूपर। पर इनको इसकी, इनकी पोजीशन के लिए ज़्यादा जाना जाता है ना, इसीलिए यहाँ पर अर्ल ऑफ शेफ्ट्सबरी लिखा हुआ है। इनका लाइफ स्पैन क्या रहा है फ्रॉम 1671 टू 1713। और आपको एशले कूपर का बस एक ही वर्क याद रखना है, जो इनका वर्क आया था 1711 में, that is characteristics of man, manners, opinions and times. Characteristics of man, manners, opinions and times, ये किसने लिखा था? एंथनी एशले कूपर ने, और ये थर्ड अर्ल ऑफ शेफ्ट्सबरी थे। Next one is Colley Cibber.
कॉले सीबर का लाइफ स्पैन है फ्रॉम 1671 टू 1757 और इनका जो आपको वर्क याद रखना है वो है ऑटोबायोग्राफिकल वर्क, ठीक है। This is the autobiographical work an apology for the life of Colley Cibber. ये वर्क इनका आया 1740 में और यही आपको ऑटोबायोग्राफिकल वर्क इनका याद रखना है, an apology for life of Colley Cibber. वैसे तो इसको शॉर्ट टाइटल में ऐसे भी याद किया जाता है, ज़्यादातर जगह पर आपको बुक्स में एन अपोलॉजी ही मिलेगा, बट इसका पूरा टाइटल है an apology for the life of Colley Cibber. Next one is John Philips. इनका एक ही वर्क आपको याद रखना है, द स्प्लेंडिड शिलिंग, और ये वर्क आया था 1701 में। तो आपको John Philips का कौन सा वर्क याद रखना है, द स्प्लेंडिड शिलिंग। यहाँ पर हमारा जो आज का टॉपिक है वो कंप्लीट होता है। हमने एज ऑफ पॉप के सारे मेजर तो कर ही लिए थे, आज हमने माइनर राइटर्स भी कंप्लीट कर लिए हैं। तो हम Next Video में डॉक्टर सैमुअल जॉनसन की एज के बारे में बात करेंगे, उस पीरियड के बारे में अच्छे से समझेंगे। इसी के साथ साथ मैं दोबारा से आपको बताना चाहती हूँ कि five thousand, five thousand M C Q series अगर आप नहीं देख रहे हैं तो आप ज़रूर देखना, बहुत अच्छे से उसमें एम सी क्यू सीरीज़ को कंप्लीट कराया जा रहा है। एंड आप मेरे साथ Telegram group पर जुड़ सकते हैं, you can follow me Instagram as well. इन दोनों के यूज़र नेम यहाँ लिखे हुए हैं and first comment section and description box में आपको इनका लिंक मिल जाएगा, 5000 एमसीक्यू सीरीज़ का लिंक आपको मिल जाएगा। आप सब कुछ प्लेलिस्ट जो है ना वो मतलब जितनी भी प्लेलिस्ट मैंने English literature की बनाई वो सारी की सारी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी, नहीं तो आप चैनल पर विजिट करके देख सकते हैं, ईजिली आपको मिल जाएंगी, ठीक है। Thank you so much. This side Priyanka Gaur. I wish you all the best. Keep learning and please take a moment to subscribe my channel and share this video with your friends, family and उन सभी के साथ जिसको भी ज़रूरत है इस वीडियो की। Thank you so much.